प्रकृति ने सुन्दरता भर भर कर उटाई है यहां के जंगल पहाड जरने और नदियां बर्बस ही लोगों का ध्यान आकरशित कर लेते हैं अभी बारिश के सीजन में तो यहां की खूपसूरती बेहत बढ़ गई है खास तोर पर बस्तर के चित्रकोट वाटर फॉल को देखने के लिए भारी संख्या में सैलानी हर रोज यहां पहुँच रहे हैं यहां कलकल गिरता पानी और सुन्दर नजारा लोगों का मन मोह लेता है यह वाटर फॉल छोटे बड़े पहाड और घने जंगल से घीरा हुआ है मौनसून में जलस्तर बढ़ जाने से यहां का नजारा और भी खूपसूरत लगने लगता है आप वाटर फॉल के आसपास ट्रैकिंग का भी लुथ फुठा सकते हैं चित्रकोट वाटर फॉल को भारत का नियागरा भी कहा जाता है इस जल प्रपात की उचाई करीब 90 फीट है इसका रंग पहर के हिसाप से बदलता रहता है जगदलपुर से 49 किलो मीटर दूर इंद्रावती नदी पर ये वाटर फॉल है गोदावरी की सहायक नदी इंद्रावती पर चित्रकोट नाम की जगह पर ये वाटर फॉल भारत का विशालतम जल प्रपात है बारिश के मौसम में इसका विस्तार बहुत जादा होता है उस समय इसके पाट की चोड़ाई देड़ सो मीटर तक पहुँच जाती है इस जगह पर इंद्रावती नदी की जलधारा 90 फीट की उचाई से तेज आवाज के साथ गिरती है इस विशाल जल राशी के नीचे गिरने से पैदा होने वाली जल की छोटी छोटी बूंदे आस पास कोहरे जैसा नजारा पैदा करती है सूर्योदय और सूर्यास्त के समय इसकी छटा और निराली लगती है क्योंकि तब इस पर पढ़ने वाली सूर्य की किरने इंद्र धनूशी प्रभाव पैदा करती है मौनसून के मौसम में चित्रकोर्ट फॉल्स देखने का अनुभाव एक्दम अलग ही होता है जो प्रकृती की शक्ती और सुन्दर्ता दोनों को दिखाता है जुलाई से अक्टूबर तक मौनसून की बारिश इंद्रावती नदी में उफान लाती है जिससे चित्रकोर्ट फॉल्स पानी से लबालब हो जाता है ये ज़ड़ना लगभग 300 मीटर यानी 980 फीट की चोड़ाई में फैला है वहीं करीब 90 फीट नीचे कुंड में गिरता है इस जगह का सांस्पृतिक और एतिहासिक महत्व भी है ज़ड़ने के आसपास का क्षेत्र विभिनादिवासी समुदायू का घर है चित्रकोट फॉल्स के आसपास का क्षेत्र भी प्राचीन मंदिरों और पुरा तात्वित स्थानों से भर पूर है जो इस क्षेत्र की सम्रद इतिहास की जलक पेश करता है चित्रकोट की यात्रा के लिए सबसे अच्छा समय अगस्त सतंबर और अक्टूबर है बारिश के बाद पूरा इलाका हरे भरे घने वर नस्पतियों से भर उखता है चित्रकोट फॉल्स सडक मार्ग से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है जिससे यहां 36 गढ़ और पडोसी दाजियों के प्रमुक शहरों से पहुचा जा सकता है यहां से निकट्तम शहर जगदलपूर है जो बस्तर जिले का मख्याले है यहां रुकने के लिए आपको बजट होटनों से लेकर मिट कैटेग्री की रिजॉर्ट्स तक मिल जाएंगे वियो रिपोर्ट अन्पीजी नियूस